कि अधियुक हाज मिए कि अधियुक है कि अधियुक हैं आधियुक है यह जार्थ की विछ दूब करेंगें जाट धियुक है इस थिद्वाथ को द्यान रखियेगा कि जर्फ एक चाप्टर नहीं है General Accountancy का Base है Base जिससे पूरी Accountancy पढ़ी जाती है जिससे पूरी Accountancy बनती है अगर आपने General को अच्छे से पढ़ लिया अच्छे से सीख लिया तो समझ लिए कि आप Accounts के अच्छे Students या आने वाले टाइम में Accounts के Perfect Professional बन सकते हैं लेकिन अगर आपको General में Problem है या General आप नहीं जानते तो आप समझ लिए कि आप Accountancy में हमेशा परेशान ही रहें General को हम लोग इन तीन Golden Rules से पढ़ेंगे जो ये तीन Golden Rules हैं ये ध्यान रखेगा ये आप सिर्फ General में नहीं बलकि आने वाले जितने भी chapters आप One After देदर पढ़ेंगे सब में यूस करिएगा और मेरी एक बात ध्यान रखिएगा कि आप पूरे इंडिया में किसी भी स्कूल में किसी भी कॉलेज में किसी भी बोर्ड में हो इससे कोई फर्ग नहीं पढ़ता आपके ये जो Golden Rules हैं अक्रॉस इंडिया एक ही होते हैं और आप खुछ सोचिए कि अगर कोई एक ऐसी चीज है जिसको आप एक बार पढ़ लिए और अक्रॉस इंडिया सब जगा यूस करें तो कितना फेवरिट होता जैनल ये तीन Golden Rules से पढ़ा जाता है और ये तीन Golden Rules अकाउंटेंसी के 1st chapter जनल में 2nd chapter लेजर में 3rd chapter ट्रायल में 4th chapter 5th chapter 6th chapter और जितने भी chapters आप आगे पढ़ेंगे सब में यूस कीज़ेगा और ये तीन rules आइटेलियों सिर्फ rules नहीं हैं ये अकाउंटेंसी के pillars हैं और अकाउंटेंसी के जितने भी chapter पढ़ा जाते हैं जितने भी concept पढ़ा जाते हैं सबसे पहली सबसे खास चीज़ इसी को कहा जाता है नाम है Golden Rules of General या Golden Rules of Accounting और इसको आप कैसे पढ़ेंगे आप इसको learn मत करीगा let me tell you clearly इसको आप learn मत करिएगा क्योंकि आप learn करेंगे ना अकाउंटेंसी learn करके नहीं पढ़ेंगे कोई भी student across India किसी भी college में हो किसी भी board में हो general कोई learn करके नहीं पढ़ सकता और जाहरी सी बात अगर आप general learn करना चाहते हैं तो आप आज तो learn कर लेंगे लेकिन next time आप उसके concept नहीं जानते तो इसको आप solve नहीं कर पाएंगे इसलिए चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं general का जो पहला rule है इसको देखें यहां क्या लिखा है dr लिखा तो dr है लेकिन इसको क्या पढ़ेंगे आप इसको पढ़ेंगे आप debit याद रखिए का लिखने में यह है dr लेकिन प्रनाउसेशन इसका होगा debit और आगे देखें क्या लिखा है debit what comes in debit what comes in and cr अब देखें cr जो लिखा है लिखेंगे आप cr लेकिन जो प्रनाउसेशन होगा उसका नाम होगा credit cr और dr नाम याद रखिए now debit check it out debit what comes in and credit what goes out अब यह rule तो बोलने में इतना ही है debit what comes in credit what goes out लेकिन इसको हम लोग थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं अच्छे से ऐसे जैसे आपके दिमाग में आपके माइड में हमेशा एक बात बन जाए चलिए इसको examples के समझते हैं यह rule actually words clear जब भी कभी market से आप कोई समान purchase करेंगे या फिर sale करेंगे चलिए हम लोग कुछ example लेते हैं example के तोर पर माल लिजे की आपने market से एक bike खरी दी कोई अच्छे company की आपने अपने लिए bike खरी दी तो जब आप bike खरी देंगे तो आपके पास क्या आएगा आपके पास या आएगी bike इसको लोग बोलेंगे debit और उस time आपके पास bike तो आ गई अब उस time आपके पास क्या गिया यह सोचिए what you have given over there तो आपने क्या दिया होगा cash या फिर check तो जो bike है इसको आप debit कर दीजेगा जो cash है या चेक है इसको आप credit कर दीजेगा आईबास समझ में एक और example ले लेते है थोड़ा different example माली जागी आपने कोई books खरी दी market में books, academic books भी होती है other books भी होती है माली जापने कोई books खरी दी तो जब आपने books खरी दी तो आपके पास क्या आया सोची है या आई आई आए आपके पास books आई ना what of this mind में आपको सोची है कि आपने books मार्केट से गए और market से आपने कुछ books खरी दी आपके पास क्या है? आपके पास हाई आई books तो books will be debited और जाहिस से बाद उस नहीं आपने क्या दिया होगा उस नहीं आपने दिया हुगा cash the cash is credit हाई पास समझें एक और अच्छा example ले लेते हैं दो example दिया ना एक bike का bike आपके पास आई debit और आपके पास क्या गया उस cash या चाहिए दूसरा example आपके पास क्या आपने क्या purchase किया आपने books purchase कि तो book आप पास आई debit और आपके पास क्या गया इसको आप समझ लीजिए कहीं भी कभी आप market समान खरीदेंगे ना आपके दिमांग में example आएगा गया आम लोग ने इसको पढ़ा था थर्ड इक्जामपल ले लेते हैं इस topic का माली जब आपने कोई एक बड़ा घर खरीद लिया कोई फ्लैट या एक बड़ा घर तो उस क्रेट कर दीजेगा और आज के बाद जब भी कभी आप कोई भी समान चोटा या बड़ा मार्केट से खरीदें मेरी इस बात को याद रखिएगा कि जो आपने खरीदा डेबिट वाट कमस इन और जो आपने दिया और क्रेट पॉर्ट समझ में आई बात और यह याद रखि क्रेडिट दः कीवर अभिशक अग्जद यूश करेंगे इसको भी फड़ा से एक्जांपल में समझते हैं मार लीजे की कोई दो लोग है एक Mr. X हैं और एक Mr. Y है चलिए में लोग इक्जांपल बे लेते हैं यह है Mr. X और यह है Mr. Y अब Mr. X से Mr. Y को पैसे दे दिये 10,000 तो आदे किसको पैसे मिले और यह मिल बैसे बात को ब ponieważ आप आप यह को आ बिलब सो किसको पैसे मिले किसको शो को पैसे इलिए यह जाएगा उसको debit और जो पैसा पेए गारेगा उसको credit इसी topic का हम लोग यह debit the receiver or credit the giver का एक example और ले लेते हैं एक example से आपके मन में और clarity आएगी और concept clear होंगे यह है Mr. John और यह Mr. Joseph Mr. John Mr. Joseph यह दो बिजनसमेन हैं किसी business में अब Mr. John ने Mr. Joseph को कुछ पैसे दे दिये अगें देखिए Mr. Joseph मुस्कुरा रहे हैं कि इनको पैसे मिले लेकिन अभी वापस भी करना पड़ेगा remember Mr. John ने Mr. Joseph को पैसे दिये अभी John कुछ amount भी होगा 10,000 या 20,000 रुपीज चली 10,000 मानते हैं ये John ने जोजफ को जो पैसे दिये देखिए इसमें किस ने रिसीव किये पैसे रिसीव किये Mr. Joseph ने तो he will be debited और Mr. John ने पैसे पे किये या कहें तो give किये तो जो पैसा रिसीव करेगा ये receiver है इसको debit करिएगा और ये giver है इनको आप create करिएगा आज के बाद जब भी कभी आप बिजनेस में कोई भी transaction करें बिजनेस ना भी करें तो debit to life में transaction करें जब आपको इसमान मार्केट से खरीदे तो debit what comes in और market को जब पैसे आप जब उसको लिए पैसे तो credit what goes out जब भी कभी दो लोग आपस में transaction करें मेभी friend हो मेभी businessman हो मेभी relative हो तो आपके मन में ये clarity तो रहनी चाहिए ना कि debit the receiver credit the giver fine कोई doubt या कोई cross question होगा तो comment box में मेरे से पूश लिजेगा this is rule number one and two now it's coming towards the third rule third rule भी बहुत important है बहुत effective है यह third rule debit all expense and losses credit all income and gains देखिए debit all expense losses credit all income and gains fees तो अब इसको हम लोग थोड़ा सा और detail में समझते हैं तो जल्दी clear होगा आपको थोड़ा सा ध्यान से आप मालीजे कोई business करते हैं छोटा या बड़ा कोई business तो business में आपके expense कौन से होंगे और income कौन से हो थोड़ा समझ के अमाल लीजे आप अपने आपको example लीजे कि आपको एक business कर रहे हैं दुनिया में बहुत सो लोग है जो अलग-अलग business कर रहे हैं छोटे business भी है बड़े business भी है large scale भी है small scale भी है medium scale भी है चली example के दौर पर देखिए एक ग्जाम्बल हम business करेंगे ज़ारी इस चेशनरिी ने मुगा... वह सकती आप एक्स बांपने जो पर देख लिए शेप बैंक में पैसे जमा इंट्रेस मिला वह आपकी इंकम हो गया बैंक इंट्रेस्ट उसके लावा नसे आपने कई सापको discount मिल गया तो यह discount received आपकी इंकम हो जाएगा मान लिए कि आपने कहीं कोई insurance कर आया था वहां से कोई आपको claim मिला तो यह insurance claim received आपकी income हो जाएगा यह rule 3 है कि जितने भी expense हो सब debit और जितनी भी income हो सब credit अब यह हुई तीन rules की बात अब तीन rules तो हम लोगों ने पढ़ लिए तीन rules थोड़ा सा आपको समझ में भी आया होगा और details के लिए हम आपको एक बात बता दे रहे हैं यह तीन rules जो है यह यह जो तीनो rules है आपको इनका combination पता होना चाहिए combination मतलब कि कब आप rule 1 apply करेंगे कब आप rule 2 apply करेंगे कब आप rule 3 apply करेंगे जनल को और अच्छे समझे के लिए हम लोग जनल में अभी एक छोटा था example लेंगे example इसलिए है क्योंकि examples जब numerically हम लोग solve करेंगे तो उसको आपके मन में 100% perfection आजाएगा कि हम लोग general सीख गए है यह हम लोग general सीख सकते हैं चलिए यह आपके सामने example है इस example में three points लिखे हूंँ पहले आप इन three points को पढ़ली जाए विखे हुए है इन three points को हम लोग आप जनल में solve कर देते हैं, जनल में solve कर देंगे, तो आपको clearly समझ में आ जाएगा, कि हम लोग जनल को कैसे practically solve करते हैं, पहला point हम लोग आथा, commission received का, तो जब आप commission received करेंगे, तो आपको पास क्या आएगा, आपको आएगा, देखिए, ये cash, और आपको क्या जाएगा, क्या जाएगा, कुछ गया तो है नहीं, यहाँ पर हम लोग को क्या मिला, क्या आपकी income होई ये, इंकम होई आपकी, called as commission, आपको पास मिला cash, ये cash, और आपके पास जाहिर से बात है, क्या आपकी income होई, income होई आपकी commission के नाम से, ये आपका पहला point है, एक और point देखते हैं, ये point क्या गया, आपको सोचिए, आपने market से कोई furniture खरीदा, value 1000 हो या 5000 हो या 10,000 हो या 20,000, आपने खरीदा क्या furniture, तो देखिए, furniture will be, देखिए लिखा है ना, furniture account debit, ये DR जो है debit, और two side में जो लिखा है, इसको credit बोलते है, तो furniture account debit to cash, clear, आपके पास देखिए, बहुत simple aspect है, क्या आपके पास क्या आया, क्या आपके पास पर नीचर आया, और आपके पास क्या गया, ये गया cash, एक और example ले लेते हैं, वो third point, third point हम और लोग आ चाहता, हम लोगा third point क्या था, salary paid, rupees 1000, figure आप 1000, 2000, जो भी figure लेना ले सकते हैं, तो ये जब आप salary pay करेंगे, तो क्या होगी, आप to cash, क्योंकि आपके पास कुछ जाएगा, ये आपका cash जाएगा, तो that's it, salary account debit हुआ, क्योंकि हमारा expense हुआ, और cash हमारे पास गया, ये हमारी income हुई, ऐसे हम लोग ये जो general बनाते हैं, वो इस तरह होता, और एक बात और याद रखिएगा, general के नीचे एक छोटा सा narration लिखा जाता है, narration क्या होता है, narration का मतलब होता है explanation, जो आपने ये debit grade किया है उसको छोटा सा explain कर दिया जाता है, इस explanation को हम लोग बोलता है narration, simple language में बोलेंगे तो explanation, लेकिन accounting के language में बोलेंगे तो narration, ये narration आपको हमेशा लिखना ही है, बिना narration के कभी general को पूरा नहीं माना जाता है, इसलों बस short में लिख दिजिए, और सबसे अच्छी बात क्या है, कि narration को आप अपने words में लिख सकते हैं, जो भी वहाँ पे आपने लिखा है, उसको वहीं से आप लिख दिजिए, अपनी language में लिखिएगा तो best है, नहीं तो आप book की language, question की language भी copy कर सकते हैं, ये तीनों point revise क को आगे पढ़ेंगे, तो आपको बताएंगे कि जनल का advanced level कैसा होता है, ये जनल का base level जो था, अब जनल कभी पढ़ीगा, तो इनी तीन rules को apply कीजेगा, जो आज हमनों ने discuss की हैं, और मेरे चैनल को subscribe कर दीजे, उसमें bell icon दबा दीजेगा, ताकि आपको मेरे videos as soon as possible मिलते रह आप पूरे इंडिया में किसी भी board के student हो, किसी भी state के student हो, किसी भी शहर में हो, किसी भी village में हो, I don't care, हमको इससे कोई problem नहीं है, इसलिए क्योंकि जनल ये जो आप पढ़ना है accountancy, उसमें general भी है, ledger भी है, travel से, all over India सबका same ही है, कहीं पर भी कोई भी problem, कोई भी confusion लगे, तो comment box मेरे से पूछ लीजेगा,